सब्सक्राइब करिए टेग गेमिंग चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करिए नोटिफिकेशन सबसे पहले लेने के लिए हेलो वाटसब गाइस के सो अब सभी लोग मैं आचुका हूँ एक और नई वीडियो के साथ में तो दोस्तो यह जो वीडियो होने वाली है बहुत ही जादा सपेशल होने वाली है यह दोस्तो वीडियो जो है आपको एक कीबोर्ट का मास्टर बना देगी तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेके end तक देखना, skip जरा सा भी मत करना बनना, आप कुछ important shortcut keys भी miss कर देंगे जी हाँ आज दोस्तों हम बात करने वाले कुछ ऐसी shortcut keys पे, shortcut tips पे, जिससे दोस्तों आपको mouse की जरूरत नाके वराबर ही पड़ेगी और आप जल्दी जल्दी keyboard से अपना काम कर लेंगे, और दोस्तों आप अपने friends या family के आगे भी अपना impression अच्छा बना सकते हैं तो दोस्तों बिना time का वाइज जल्दी से फटा-फट से इस वीडियो को start करते हैं तो ओके गाईस जो है सबसे पहले जो हमारे पास shortcut की आती है वो आती है दोस्तों alt tab तो दोस्तों मैं आपको इस shortcut की का यूज करना बता देता हूँ उसके लिए सबसे पहले दोस्तों में को बहुत सारी windows open करनी पड़ेगी तो ओके गाईज दो दोस्तों मैंने आपे तीन विंडोज ओपन कर लिया Microsoft Edge, Google Chrome और यहाँ पर है File Explorer तो दोस्तों आप देखे सकते हैं मैंने तीनों चीज ओपन कर लिया लेकिन अब आप सपोज एक multi-tasking बन्द है अगर आप बहुत सार दा काम एक बारी में करते हैं तो दोस्तों यह shortcut की आपके लिए बहुत यूसफूल है तो simply दोस्तों आपको अपने keyword पर जाना है और वहाँ पर Alt-Tab प्रेस करना है तो दोस्तों आपके सामने कुछ LC विंडो आजएगी अगर आप Alt-Tab को प्रेस करते रहिए तो दोस्तों आप देख सकते हैं वाइट कलर का बॉक्स जो है हर एक विंडो पर बार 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 सुच हो रहा है जैसी मैं टाब दबा रहा हूं तो दोस्तों इससे क्या होगा अगर आप जिस पर भी टैब छोड़ देंगे और Alt-Tab छोड़ देंगे वह वाली विंडो ओपन हो जाएगी तो दोस्तों आपको यह जो है दो तीन बार ट्राय करना पड़ेगा तब ही आप पॉफेक्ट हो पाएंगे इन शॉटकट कीज में और जो है दोस्तों आपको काफी जादा यूसफूल होने वाली शॉटकट कीज तो दोस्तों इनके एक बार जरूर प्रैक्टिस कीजएगा और बाकी चली दोस्तों बढ़ते हैं अपनी दूसरी शॉटकट की इसकी तरह बढ़ने से पहले सबसे पहले मैं आपको यह बता दूँ मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में मेरी वेबसाइट का लिंक दे रखा दोस्तों तो आप वहाँ पे जाके हमारी वेबसाइट को भी चेक आउट कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर हम मैं डिजाइन कर रहा हूं काफी ज्यादा 2-dra डिजैइन कर रहे हैं अगर आपको भी दोष तैसे कुछ चीज चाहिए या फिर आफ फैंफिलेट वग़रे डिजाइन करवाना चाहते हैं तो दोस्तों आप हमें contact कर सकते हैं दोस्तों पूरी contact information आपको मेरी website में मिल जाएगी और दोस्तों link जो है आपको description में मिली जाएगा तो आप वहां से जाके पूरा और मेरे को contact वगरा कर सकते हैं और हमारी website को check out दोस्तों जरूर कर लेना तो दोस्तों चल्दी से बढ़ते हैं अपनी दूसरी shortcut की कि और जो है दोस्तों control shift और escape तो दोस्तों यह जो है बहुत ही जादा बहुत ही जादा important होने वाली है दोस्तों shortcut की अगर आप ए computer user है और आपको यह वाली shortcut की नहीं पता तो दोस्तों sorry लेकिन आप ए computer user नहीं कहला सकते दोस्तों विकॉज जो है यह shortcut की है task manager के लिए आप मैंसे बहुत लोग क्या नहीं गरना simply एक shortcut की है बहुत ही latest है दोस्तों मैं आपको बताता हूँ ctrl shift और escape प्रेस करना अपने keyboard पे hand तो दोस्तों आप देख सकते है हमारी screen पर जो है task manager खुल चुका है और आप यहां से दोस्तों अगर आपके कोई window अटक गई है तो आप यहां से simply end task कर सकते है बहुत इस तो फड़ा फट से बढ़ते अपनी next shortcut की की तरफ तो दोस्तों जो next shortcut की आती है बहुती है windows दी तो suppose दोस्तों अगर हम यहां पर बहुत सारी windows open कर लेते हैं calculator settings वगरा suppose मैंने दोस्तों multi windows open कर ली अगर आप इने minimize अगर आपको एकदम desktop पे switch होना है तो आप बहुत सारी लोग ऐसे minimize करते करते जाएंगे या फिन इने close करेंगे जो जो useful नहीं होंगी तो दोस्तों आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना है जितनी windows खुलीवें दोस्तों हजारों windows कर देना है एंड दोस्तों आप देख सकते हैं simply आप अपने desktop पे switch हो जाएंगे वापसी के वापसी बीच में जितनी भी सारी windows है दोस्तों सारी की सारी minimize कर देगा आपका system और सीध आपको desktop पे switch कर देगा तो दोस्तों अगर आपको शॉटकटी अच्छी लग रही हो तो दोस्तों हमें switch करते हैं lock screen पर तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं जैसा कि आप screen पर message देख सकता है अगर आपको भी ऐसा कभी कबार message शो कर रहा है तो दोस्तों आप confused हो जाते होंगे और आपका system भी hang करता होता होगा तो आप परिशान हो जाते होंगे कि आप Mac क्या कर जैसे दोस्तों आप काफी ज्यादा features को access कर सकते हैं जैसे कि आप यहां से दोस्तों shutdown और restart कर सकते हैं अपना password चेंज कर सकते हैं sign out कर सकते हैं अगर आप multi user है तो आप 2 users के बीच में switch कर सकते, administrator और admin और many more और यहां से task manager open कर सकते हैं अपने PC को lock भी कर सकते हैं दोस्तों तो जो है बिल्कुल perfect हो जाएगा और आप जो भी वेकार की टास्क होने बंद करके refresh कर लीजे और दोस्तों system जो आप सी पहले जैसा चलने लगेगा तो okay guys जो बढ़ते हैं अपने 5th shortcut की की तरफ जो की है new folder के लिए तो दोस्तों आप मेंसे बहुत लोग new folder क्रिएट करने के लि दोस्तों यह देखें कितने सारे folder बनाते चली जाए यह कोई limit नहीं दोस्तों folder बनाने की दोस्तों अब देखें फटाफट कितने जल्दी जल्दी बन रहे हमारे folder तब देख सकते हैं मैंने इतनी जल्दी दोस्तों बातों बातों में चार folder बना भी दिया हम देख सकता है मै आपने सारी folders डिलीट कर दिये अब मेरे को दोस्तों इने restore करने है दोस्तों यह सिर्फ ट्रिक तभी काम करेगी जब आपने डिलीट करने का जो कोई और action perform ना करा हूँ या फिर आपने permanently डिलीट ना करा हूँ तो दोस्तों यह जो है यह restore के लिए आपको simply अपने keyboard पर जाना और Ctrl Z प्रेस कर देना है तो देखें जैसी मैंने Z प्रेस करना नीचे एक folder आ चुका है मेरा और मैं तीन बार Z प्रेस कर देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर मेरे सारे folders आ चुके हैं तो दोस्तों यह जादा useful और बहुती जादा कमाल की ट्रिक है अगर आपको एक जो है restore करना है अपनी कोई file या folder अगर आपसे accidentally कोई file या folder डिलीट हो जाता है सिर्फ डिलीट होता है दोस्तों अगर permanently डिलीट हो गया है तो दोस्तों आपको एक में भी third party software की जरूरत पढ़ सकती है जो कि दोस्तों मैंने अपनी वीडियो में बता रखा है तो दोस्तों आप जाके चेक आउट करते लेना तो दोस्तों आप चलते है अपनी six shortcut की की तरफ जो की है हमारी new tab तो दोस्तों आप क्या करते होंगे सब्सक्राइब आप ब्राउजिंग कर रहे हैं और वेब ब्राॉजर पर आपको तो आप यहां से plus पर क्लिक करते होंगे और बहुती जादा आप को टाइम खोलने में बाते चली जाएए तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितनी सारी टाइप इतनी जल्दी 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 दोस्तों खुले जा रही है खुले जा रही है और दोस्तों बहुती ज्यादा यूसफुल यह है shortcut की जो कि आपको बहुती ज्यादा काम आएगी और आपका ज जो कि दोस्तों आपके बहुत जादा यूज में आगी and आपको मैं definitely कह सकता हूं कि आपको ये जरूर यूज करेंगे तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि सपोज आपने बहुत सारी multi windows खोल रखी है सपोज मैं यहापर youtube खोल लेता हूं and यहापर सपोज आप booking.com खोल लीजिए यहापर आप लोग settings खोल सकते हैं यहाप आप Gmail खोल सकते हैं देख सकते हैं मैं आपर नई tabs खोल ली है तो दोस्तों सपोज अगर मैं यहापर सारी tabs अलग-अलग कर देता हूं सपोज यह मैरी priority tabs कर देता हूं मैं तीन जिस पर आप main काम कर रहे हैं तो दोस्तों यह हमारी तीन priority tabs हो गई उसके दोस्तों आप सपोज यह वाली अगर मैं यह tab बीच में कर दो and आप delete delete करते वे आ रहे हैं सारे tabs जो और अगर accidentally दोस्तों अगर आपसे यह tab delete हो जाती है जिस पर आपको बहुत ज़्यादे important काम था तो दोस्तों आप उसे restore कैसे कर सकते हैं restore करने के लिए दोस्तों कुछ नहीं करना आपको simply कोई history में नहीं जाना कोई वहां से restore कुछ नहीं करना simply दोस्तों web browser में गए अपना keyboard पर प्रेस कर हमने ctrl shift.t जिससे दोस्तों हमारी जो tab हो चुकी है restore और हम जो अपना दोस्तों काम कर रहे तो हम अपना continue कर सकते हैं तो okay guys जो हमारे पास next shortcut की आती है वो आती है downloads की तो दोस्तों अगर आप suppose बहुत जादा डाउनलोड करते है movies और songs और software online तो दोस्तों आपको अपने downloads जो है manage करने पड़ने suppose web से पहले मैं आप अपनी सारी tabs close कर देता हूं and एक new tab पर हम switch हो जाते है तो दोस्तों अगर आप बहुत सारी downloads करते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ते हैं आप यहाँ पर तीन विंदी पर क्लिक करते हैं जो आपके right hand side पर top right hand corner पर आते हैं simply आपको Ctrl J प्रेस करने और सारे downloads आपके पास शो हो जाएंगे तो चल्दी से बढ़ते हैं नेक्स ट्रिक की और नेक्स शॉटकट की की और दोस्तों अगर वीडियो इंट्रस्टिंग लग रही है तो फटा फट से जाके दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो और हमारे चैनल क सब्सक्राइब कर दो ओके गाईज जो हमारे पास शॉटकट के आती है बहुत ही है विन्डूस आर तो दोस्तों यह जो है बहुत ही जादा इंपॉर्टैंट शॉटकट की है सबसे तो दोस्तों Windows आर जो है रन कमांड के लिए यूज होती है आप में जो अगर बहुत लोग कुछ प्रोसीजर नहीं करना आपको simply अपने कीबोड पे आना है विंडोज और प्रेस कर दीजिए बस आपकी रंड की जो दोस्तो टैब है वो उपन हो जाएगी अब यहां से दोस्तो कुछ भी एक्सेस कर सकते अपना प्रीफेच टेंपररी फाइज टेंप फोलडर जो भी आप चाहिए अगर आप यूज करते है दोस्तों अगर अगर आपको जानने की दोस्तों प्रीफेच वागरा सब क्या होता है आप मेरे को कमेंट करके बता देना द जादा पसंद आती है या फिर आप उस पर बुकमार्क लगाना चाहते हैं उसे फेवरेट करना चाहते हैं सपोज मैं यहां पर अमेजन.com खुल लेता हूं फटा फट से ओके गईस तो यहां पर जोपर बुकमार्क एडिट लिखा चुका है तो मैं इसे बुकमार्क को किसी चुकी बुकमार्क बार में एड हो जाएगी या पर आप नीचे देख dificult नहीं पर जो है यह जो है सर्च बार के जैस्यूरल बार की नीचे एक बुकमार्क बार आता है जो कि मैंना भी डिसेबल कर रखी है अब उसे इनेबल कर सकते村сть में आ ले जाके तो महां पर दोस्तों जो हमारी next shortcut कियाती है वो आती है control plus click suppose दोस्तों अगर हम यहाँ पर सर्च करते हैं suppose मैं अपनी website का नाम ही search कर लेता हूँ okay guys तो दोस्तों है यहाँ पर सबसे पहले मेरा जो है पूरा user वागेरा interface है आप यहाँ पर जाके मैं आपको बता दिए दोस्तों विजिट कीजिए मेरे को contact कर सकते हैं आप लोग और अगर दोस्तों आपको कुछ इस में से कुछ चीज की design अगर आपको करान है तो दोस्तों आप मेरे को personally contact कर सकते हैं और mail कर सकते हैं तो दोस्तो मैं बहुत ही जल्दी आपको रिप्लाय दे दूँँ और आप में से डिजाइन करवा सकते हैं कुछ भी तो ओके गाई तो चलिए फटाफट से अपने टॉपिक पर आते तो दोस्तो जो कि यह शॉटकट की जो कि यह नई वाली हैं तो दोस्तो अगर आपको कोई लिवेब साइट खूलने है तो दोस्तो हैं आपने कीबारण पर कंट्रोल प्रेस करके रखना है यह वेब साइट आपको पर सिंपली क्लिक कर दिढ़ना है अपने अप दोस्तों new tab में खुलती रहेगी आप side में देख सकते हैं जितनों पर भी click करूँ सब new new tab में खुलती जा रहे हैं क्योंकि दोस्तों मैंने अपने keyboard पर control प्रेस करके रखा है suppose अगर मैं दोस्तों अपनी website ही खुलना चाहूं अपने दिक्कत के आतने दोस्तों knowledge के लिए कुछ भी okay guys तो दोस्तों अब जो आने वाली है वो आने वाली है नई trick जो कि दोस्तों बहुत ही जादा latest है और आप मैंसे बहुत ही कम लोगों को दोस्तों पता होगा तो दोस्तों मैं आपको से बात करता हूँ एक new window के बारे में suppose suppose अगर आपने chrome already open कर रखा है और आप इसमें new tab जितनी मर्जी चाहा एड कर सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर आपको chrome में ही एक new window खोलनी है तो दोस्तों आप यहाँ पर right click करेंगे और move tab to new window करेंगे shift press करके रखने हैं जैसे दोस्तों पहले वाली trick में हमने control press करना था वैसी आपको यहाँ पर shift press करना है shift press करते ही दोस्तों आपको जो भी नई टाप खोलनी है उस पर click कर दीजिए यहाँ पर देखे दोस्तों नया Microsoft Edge खोल गया है यहाँ अगर आप chrome पर click करेंगे तो दोस्तों new chrome में window खोल जाई तो आप दोस्तों आपको इसके बारे में नहीं पता है तो दोस्तों आपको जरूर पता होना चाहिए तो दोस्तों यह थी बहुत ही ज्यादा इंटरस्टिंग शॉटकट ट्रिक अब चलते हैं फटाफट से next की तरह तो दोस्तों अब थोड़ा सा जो भी हमने web browser और desktop और जो basic shortcut कीश थी वो सब कर ली लेकिन दोस्तों अगर आप एक टाइपर है या फिर आप Microsoft के apps बहुत ज्या बहुत लोग जो ऐसे है जो एक ओगनीटो टाप का भी बहुत ज्यादा यूज करते दोस्तों उनके लिए भी एक ट्रिक है मेरे पास में तो दोस्तों आप क्या करते होंगे आप पर जाते होंगे उपने इंटर उपन करते होंगे कुछ नहीं करना दोस्तों आपको simply अपने तो आपने देखा कितना easy और कितनी easy shortcut tricks पर आप काम कर सकते हैं यो आपको बहुत ही ज्यादा help करेंगे तो दोस्तों पड़ा फट से बढ़ते आपने Microsoft words की तरफ दोस्तों महाँ पर मैं आपको कुछ निया काम दिखाता हूं दोस्तों सबसे पहले मैं आप इसे maximize कर लेता हू तो दोस्तों visibility के लिए आपके लिए थोड़ा से इसे zoom कर देता हूं तो okay guys सबसे पहले suppose आपने आप एक टेक्स लिखा वे suppose मैं आप लिख लेता हूं इस और टेक गेमिंग पीजे के नाम पर आपको बीच में और दोस्तों अगर आपको इस की तरफ डिलीट करने सपोज अगर आपको left hand side की तरफ डिलीट करने तो आप बैक स्पेस का यूज करेंगे तो देख सकते आप दोस्तों सारा जो है left की तरफ एरेज हो रहा है फिलाल मैंसे दोस्तों फटाफट से रिश्टोर कर लेदा हूँ ओगे गाइस तो दोस्तों अब जो आता है वह हमारे पासाथ की next shortcut trick जो कि एक redo और undo के लिए तो दोस्तों यह आपको बहुत लोगों को आपको पता भी होगा और बहुतों को नहीं भी पता होगा तो दोस्तों मैं आ delete हो गई तो आप उसे restore कैसे कर सकते हैं आपको simply control z press करना है और देखिए दोस्तों हमारा जो text है वह वापसी आ चुका है अगर आपसे गलती से दोस्तों undo हो गया है मलब अगर suppose आपने delete करा and delete करके आपसे कलती से control z press हो गया और यह वापसी आ गया तो दोस्तों आप आप इस इसे वापसी delete कैसे करेंगे तो दोस्तों आप मेंसे कुछ लोग करेंगे इसे वापसी select करके delete करेंगे जबकि आपको ऐसा नहीं करना है आपको इसे दुबारा से select करना है and उसके बाद आपको control y press कर देना है y मतलब redo जो भी आपने पहले जो perform करा action वो दुबारा redo हो करेंगे new पे क्लिक करेंगे बगरा बगरा simply कुछ नहीं करना है दोस्तों सीधा जाएए अपने keyboard पर control and press कर दीजे new window दोस्तों open हो चुक है पता भी नहीं चला दोस्तों new window open हो चुक है यहां जी आप नीचे देखे दोस्तों 2 window open हो चुक है document 1 और document 2 चली एक और बार करके दि दोस्तों यह यूज करते रहे हैं दोस्तों मजा भी आएगा आपको और कुछ नहीं सीखने को मिलेगा तो ओके गाइस तो चलिए फटा फट से और आगे की ट्रिक्स की तरब बढ़ते हैं सपोस्तों कुछ भी टेक्स लिख लेता हूं एभी सीड़ी एफ जीएफ जीएच ओगे गाइस तो बीच में सपोस्तों मैं आपे स्पेसिंग दे देता हूं कुछ कुछ स्पेसिंग दे देता हूं ओगे गाइस तो मैंने जो हैं यहां पर दोस्तों स्पेसिंग दे दिये अब अगर मेरे को सिलेक करना होगा तो दोस्तों आप मेंसे कुछ ऐसे माउस को ड्र और एको किया करना, आपको select करने के लिए क्या करना, आपको simply अपने keyboard पर shift दबा करकना, और arrow keys की मदद से, जिदर की तरफ भी आपको select करना है, suppose मैं आपको 3-4 जगे, enter करके दिखा देता हम, तो suppose दोस्तो मेरे को यहाँ पर जो है आई और यू को सिलेक्ट करना है जो कि मेरे last दो लेटर ने है तो मैं simply shift दबाऊंगा and arrow की इसकी अदर से दोस्तो सिलेक्ट करना है समझें दोस्तो suppose मेरे को जो है right की तरफ सिलेक्ट करना है फिलाल तो मेरे पास right में कोई text नहीं है फिर भी suppose दोकर मेरे को left की तरफ सिलेक्ट करना है तो मैं दोस्तो shift दबाऊंगा and left arrow की को प्रेस करूँआ तो दोस्तो आप देख सकते हैं यह एक एक word जो है एक letter सिलेक्ट हो रहे है दोस्तो जैसे कि मैं एक एक बार arrow की दबा रहा हूँ जो ही सिलेक्ट हो रहा है लेकिन दोस्तो अगर मेरे को यहां पर B तक लेना है MCN जो है दोस्तो मेरे को ऐसी रहने देना है और इतना ही जोस्तो मैंने जो portion B से लेके यहां से लेके B से लेके आई तक जोस्तो मैंने जितना भी portion सपोस जो select करा है वह उतना ही portion दोस्तो मेरे को उपर भी select करना है तो दोस्तो मैं simply shift दबा के रखूँगा और arrow की दबा दूँगा उपर की तरफ तो दोस्तो उपर की तरफ भी उतना ही select हो जाएगा दोस्तो फिल्लाल जो है आप सोचोंगे मैं उपर की तरफ प्रेस करो लेकिन यह mcnb क्यों select हो रहा है उसका reason दोस्तो यह है क्योंकि दोस्तो इन दोनों के बीच में spacing नहीं है जैसी दोस्तो आप इन दोनों के बीच में spacing देंगे जितना आपने command दिया उतना ही select होगा लेकिन दोस्तो आप मेंसे बहुत लोग यह पूछेंगे suppose अगर मेरे पास बहुत ही बड़े-बड़े words है suppose यह वाला एक word होगया बिना spacing के और यह वाला word होगया और यह वाला word होगया इसके लिए भी दोस्तो आपको shift दबाना लेकिन धुरस अब को जुप ऑफ कृणने साहत में encryran प्रेंगे प्रेंगे तो सब्सक्राइब करना है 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 तो तो पूरे एक वर्ड कंसीडर करा जाएगा Ctrl Shifter जैसी में arrow की दबाऊंगा पूरे वर्ड सिलेक्ट हो जाएगा दोस्तो विज स्पेसिंग जो उसके आगे एक स्पेसिंग देख सकते हैं जी के आगे भी एक स्पेसिंग है तो दोस्तो वो भी सिलेक्ट हो जाएगी तो दोस्तो यह बहुत ही जादा useful trick है थोड़ा सा दोस्तो आपको ध्यान से समझना होगा एक दो बार दोस्तो जैसी आप try करते रहेंगे तो दोस्तो आपको जो है use में आती रहेंगी तो दोस्तो आपको दोस्तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो कुछ आपको सीखने को मिला और अगर आपको कुछ knowledge मिली हो तो प्लीज दोस्तो रिक्वेस करूंगा आप वीडियो को लाइक करिए जिए फटा फट जाके और comment करके बताए आपको वीडियो कैसी लगी है और आपको next वीडियो किस पर चाहिए या फिर अगर आपको कुछ confusion है तो दोस्तो आप हमारे telegram channel को join कर सकते हैं link description में और दोस्तो एक बर हमारी website को check out ज़रूर कर लेना वहाँ पर जो है दोस्तो मैंने काफी ज़्यादा information दी है अपने काम से related तो दोस्तो महाँ पर जाके check out कर सकते हैं और हम हमार से contact कर सकते हैं तो के गाइस वीडियो को यहीं end करते हैं मिलेंगे दूसरी वीडियो के साथ में बहुत ही जल तो thank you so much bye bye